बिग बॉश सीजन सोला के खर के अंदर आने वाले एपिसोड में प्रियंका चहर चौधरी के आँखों से आश सू निकलने वाले हैं प्रियंका चहर चौधरी जो है emotional होते हुए नजर आएगी पूरी तरह से यहाँ पर रोती हुए नजर आएगी प्रियंका चहर चौधरी और प्रियंका चहर चौधरी को रोता हुआ देखकर आप भी पूरी तरह से रो पढ़ेंगे दोस्तों और प्रियंका चहर चौधरी जो पहले अगर अभी तक आपने हमारी यूटूब चानल क्विक टीवी नूज को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों तो सबसे पहले क्विक टीवी नूज को आप सब्सक्राइब कर लें बेल आइकन के घंटे को आप जरूर दबा लें आपको बताना चाहते हैं आने फाले अपिसोड में Captain MC Stain को Big Boss के Мेकर जो है सबसे बड़ा पावर, सबसे बड़ा अधिकार जो है वो देते हुए नज़र आएंगे और दो चिठी होगी दो चिठी मेंसे राचन टास्क में एक चिठी जो है MC Stain को देना है और दो चिठी जो है Priyanka और अर्चना की है और प्रियंका और अर्चना में से किसी एक को देना होगा यहाँ पर MC स्टेन को जो है वो चिठी और MC स्टेन जो है अर्चना गौतम को जो है यहाँ पर चिठी देते हैं और प्रियंका चहर चौधरी को यहाँ पर चिठी नहीं देते हैं जिसकी वज़े से प्र भाई बहन से वो बाते करना चाहती थी उनको एक भी मौका नहीं दिया गया और यहाँ पर इसी वज़े से यहाँ पर पूरी तरह से emotional होते वे नजर आएगी दोस्तों यहाँ पर पूरी तरह से प्रियंका चहर चौधरी प्रियंका चहर चौधरी के आखों से आसू भी निकलत यहाँ पर रचना को तो उनके माबाप का चिठ्थी जो है वो मिल गए लेकिन प्रियंका को मौका नहीं दिया गया प्रियंका के साथ यहाँ पर बहुत बड़ी नाइंसाफी जो है वो की गई तो यहाँ पर इसी वज़े से प्रियंका चहर चौधरी जो है यहाँ पर रोते यहाँ पर पूरी तरह से जब रोते वे नजर आएगी और जब वो अपने भाई बहन को बहुत जादा मिस करते वे नजर आएगी अपनी मम्मी पापा को बहुत जादा मिस करते वे नजर आएगी तब प्रियंका को रोता देख प्रियंका को तूटता हुआ देखकर आप भी पूरी तरह से रो पड़ेंगे, आपके आखों से भी निकलने वाले हैं दोस्तों, यहाँ पर आसू, पूरी तरह से यहाँ पर प्रियंका चहर चौधरी जब रोते वे नजर आएगी और अपने भाई बेहन को याद करते वे नजर आएगी, अपनी बुड़े मुमी पापा को जो विश है, बात करने की अपनी बुमी पापा से वो पूरी होती है, कब तक उन्हें मौका दिया जाता है, और कब तक वो बात करती हैं अपने परिवार वालों से, यह देखना काफी ज़्यादा इंटरस्टिंग होगा, आज के खास रिपोर्ट में बस इतना ही दोस्तों, और साथी साथ बेल आइकन के घंटे को नहीं दबाया दोस्तों, तो बेल आइकन के घंटे को आप जरूर दबा लें,